तो हम लोग कल पेश किया है, दावा हम किया है कि नया सरकार बनाने का। हमारा पास सैतालीस है। शोषक लोग के साथ लड़ना, यहाँ का आदिवासी, यहाँ का मूलवासी को उत्थान करने के लिए।
झारखंड में सियासी हलचल चरम पर है। भ्रष्टाचार के आरोप में फंसे हेमंत सोरेन ने झारखंड के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। चंपई सोरेन को विधायक दल का नेता चुना गया है। चंपई सोरेन अब झारखंड के नए मुख्यमंत्री होंगे। सियासी हलचल के बीच कयास लगाए जा रहे थे कि हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन सीएम बनाई जा सकती हैं, लेकिन अब सभी आशंकाओं पर विराम लग गया है और चंपई सोरेन को सीएम बनाना तय किया गया है। आज हम आपको बताएंगे कि आखिर चंपई सोरेन कौन हैं, जिन्होंने हेमंत सोरेन के बाद झारखंड की गद्दी संभाली है। जे एम एम संस्थापक शिबू सोरेन के करीबी रहे चंपई सोरेन कोल्हान क्षेत्र में टाइगर के नाम से चर्चित हैं। जब बिहार से अलग झारखंड राज्य की मांग उठ रही थी, उस दौरान चंपई का नाम खूब चर्चाओं में रहा। शिबू सोरेन के साथ ही चंपई ने भी झारखंड के आंदोलन में भाग लिया। इसके बाद ही लोग उन्हें झारखंड टाइगर के नाम से बुलाने लगे। इनका नाम झारखंड मुक्ति मोर्चा के दिग्गज नेताओं में शुमार होता है। वो जे एम एम के केंद्रीय उपाध्यक्ष भी हैं। हेमंत सोरेन की कैबिनेट में वो मिनिस्टर भी थे। हेमंत सरकार में परिवहन, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। इससे पहले वे अर्जुन मुंडा के कार्यकाल में जे एम एम बी जे पी गठबंधन सरकार में भी मंत्री रह चुके हैं। चंपई सोरेन सरायकेले खरसावां जिला स्थित एक गांव के रहने वाले हैं। उनके पिता का नाम सिमल सोरेन है। चंपई सोरेन चार भाई बहनों में सबसे बड़े हैं। उन्होंने दसवीं तक की पढ़ाई सरकारी स्कूल में की। कम उम्र में ही उनकी शादी हो गई थी। उनके चार बेटे और तीन बेटियां हैं। चंपई भी शिबू सोरेन के साथ अलग झारखंड राज्य की मांग को लेकर आंदोलन में शामिल थे। उन्होंने निर्दलीय कैंडिडेट के तौर पर पहले चुनाव में दावेदारी की और सरायकेला सीट से विधायक बने। इसके बाद उन्होंने जे एम एम की सदस्यता भी ग्रहण कर ली। चंपई सोरेन के लिए इससे पहले साल दो हज़ार नौ में इसी तरह सीएम बनने का मौका आया था। उस समय सीएम रहे शिबू सोरेन को अचानक इस्तीफा देना पड़ा था, जिसके बाद उन्होंने चंपई सोरेन को अपना उत्तराधिकारी चुना था। विधानसभा उपचुनाव में शिबू सोरेन ने हार के बाद सहयोगियों के दबाव में सीएम पद से इस्तीफा दे दिया था। उस समय उन्होंने चंपई सोरेन पर अपना भरोसा जताया। हालांकि शिबू सोरेन के डिप्टी रहे स्टीफन मरांडी ने सवाल खड़े किए। उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया, जिससे नया सियासी संकट खड़ा हो गया था। ऐसे में चंपई सोरेन मुख्यमंत्री बनते बनते रह गए थे।